नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ और सज्जनों, धनु राशि वालों के लिए ये दिसंबर का महीना कैसा रहने वाला है, क्या-क्या हमें सावधानियां इसके अंदर रखनी है, क्या-क्या मोड़ हमारे जीवन में आ सकते हैं, उन सब की जानकारी देने का प्रयास कर रहे हैं। बृहस्पति आपके पंचम स्थान में है और पंचम स्थान का बृहस्पति बहुत ही बढ़िया होता है, अति श्रेष्ठ फलदायी होगा, विशेष करके पढ़ने वालों के लिए, जिनका एग्जाम है, जिनका इंटरव्यू है, वो जो है सफल होने वाले हैं। और जिनको बालक होने की संभावना है उनको बालक भी हो सकता है। तो नवम दृष्टि, नवम स्थान के ऊपर इनकी दृष्टि है, लग्न के ऊपर इनकी दृष्टि है, लाभ स्थान के ऊपर इनकी दृष्टि है, तो लाभ के स्रोत बनेंगे, आय के स्रोत बनेंगे, भाग्य की वृद्धि होगी और मन आपका निर्मल रहेगा, मन आपका सात्विक रहेगा, धार्मिक रहेगा, अच्छे कर्म करने की प्रेरणा मन के अंदर उत्पन्न होगी। शनि आपके तृतीय स्थान में है। अगर कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई विवाद है तो उस विवाद में विजय आपको मिल जाएगी, चाहे वो मुकदमा है, चाहे वो समाज का केस है, उसके अंदर विजय आपको प्राप्त हो जाएगी, अच्छे मित्रों की आपको जो है प्राप्ति होगी। लेकिन जो बृहस्पति अच्छा फल दे रहा था पढ़ाई के मामले में, वहां पर शनि विपरीत फल देंगे, अर्थात पढ़ाई के मामले में अब जो है मिला जुला फल हो गया है। तो आपको शनि की शांति करते रहना चाहिए, जिससे कि पढ़ाई के अंदर या आपकी प्रगति के अंदर किसी प्रकार का कोई अवरोध ना हो। और राहु आपके चतुर्थ स्थान में है, मन में चिंताएं बनी रहेंगी और कुछ प्रॉपर्टी संबंधी विवाद आपके सामने आ सकते हैं। माता का स्वास्थ्य आपका गिर सकता है, आपको कहीं अपयश ना लगे उसकी सावधानी आपको बरतनी है। और 16 दिसंबर को सूर्य आपके लग्न में आ जाएंगे। पहले नुकसानदायी थे, लेकिन अब आपको, आपके लिए वही जो है लाभदायी हो जाएंगे। अब चलते हैं तारीखों की तरफ। तो 1, 2, 3 तारीख ये आपके लिए स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं रहेंगी, लेकिन 4 तारीख से लेकर के 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ये तारीखें आपको आपके क्रियाकलाप में, आपके भाग्य में, आपके रोजगार में ये वृद्धि देने वाली है।
लंबी यात्रा करवाने वाली है। किसी भी रुके हुए कार्य को आप राज्याधिकारी से निकलवा लेंगे, आपका कार्य बन जाएगा, लाभ के स्रोत आपके अच्छे होंगे। लेकिन ध्यान रखें, 11-12 तारीख ये धन का सदुपयोग करें, दुरुपयोग ना करें, क्योंकि नुकसान का योग है। किसी के साथ में देन लेन कर लिया तो वहां पर भी आपको नुकसान हो सकता है, कहीं इन्वेस्टमेंट कर दिया तो वहां भी आपको नुकसान हो सकता है। लेकिन 13, 14, 15, 16, 17, 18 और 19 तारीख तक आप मौज मनाइए। खूब अच्छा माहौल, खूब अच्छी स्थिति आपकी रहेगी, आपकी, आपके परिवार की, आपके समाज की में आपकी प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी और आप यश के भागीदार बनेंगे। अच्छे मित्रों का सहयोग आपको प्राप्त होगा या अच्छे मित्र आपके बन सकते हैं, भाइयों का सहयोग भी आपको इसके अंदर प्राप्त होने वाला है। 20-21 तारीख आपके लिए थोड़ी सी मन को खिन्न रखेगी, मन उदास रहेगा। किसी न किसी कारण से कोई चिंता आपको हो सकती है, कोई बनता बनता कार्य बिगड़ जाए उसके कारण भी आपको दिक्कत हो सकती है, तो उसका ख्याल रखें। 22-23 तारीख ये आपके लिए अच्छी है, चाहे आप पढ़ने वाले हैं, चाहे आप रोजगार वाले हैं, चाहे आप व्यापारी हैं, चाहे नौकरी वाले हैं, चाहे आप किसान हैं या आप मजदूर हैं, सबके लिए ये अच्छी जाने वाली है। और 24-25 तारीख में, तो 24-25 तारीख जो है ये थोड़ा सा सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि आपके व्यवहार के कारण से, आपके वाणी के कारण से कोई ऐसा व्यवहार हो सकता है जो किसी के साथ में दुश्मनी हो जाए, विवाद हो जाए, तो उससे बचने का कार्य आपका रहेगा। और 26-27 आपके लिए बहुत बढ़िया है, लेकिन 28, 29, 30 तारीख ये अपने स्वास्थ्य का पूरा पूरा ध्यान रखें। स्वास्थ्य आपका जो है बिगड़ सकता है और इस समय पर किसी भी प्रकार की लापरवाही ना बरतें। कहीं की भी यात्रा का कोई कार्यक्रम है तो उसको स्थगित करें और 3 दिन अपने घर में विश्राम करें। 31 तारीख आपकी बहुत बढ़िया है हर कार्य के क्षेत्र में, उसको आप जो है कोई भी कार्य करना चाहते हैं वो आप कीजिए, आपका सफल होगा। बाकी ये जानकारी हमने आपको दी, बाकी आपके जीवन से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आप लेना चाहते हैं इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जान करके और लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।